हेलो गाइस, मेरा नाम है विशाल और स्वागत है आपका tech and learning में। तो दोस्तों, आज के ज़माने में आप सभी के पास android smartphone होगा और android smartphone में ऐसे कुछ सीक्रेट्स आते हैं जो आपको पता नहीं होता। तो गाइस, आज मैं उन्हीं सीक्रेट्स के बारे में आपको बताऊंगा। गाइस, मैं आपको आज ऐसे दस एंड्रॉयड सीक्रेट्स के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप अपने मोबाइल को और भी बेटर कस्टमाइज़ कर सकते हो, उसका बेटर एक्सपीरियंस ले सकते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपको अपना मोबाइल में सेटिंग ओपन करना होगा। तो गाइस, मैं अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। आप जैसे ही अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन करेंगे तो आपको सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिलता है अबाउट डिवाइस का। इसमें आपको अपने मोबाइल की पूरी जो जानकारी है वो मिल जाती है। तो यहाँ पर हमको जाने के बाद अपना सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन मिलता है, उस पर आपको क्लिक करना है। आप सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एक हमको ऑप्शन मिलता है बिल्ड नंबर। तो यहाँ पर आपको six to seven times tap करना है। इसके बाद आपके यहाँ नीचे लिखा हुआ आएगा कि आप एक डेवलपर मोड बन चुके हैं, आप एक डेवलपर मोड पर पहुँच चुके हैं। तो आप गाइस बैक करिएगा, मैं यहाँ से बैक करता हूँ और आप नीचे स्लाइड करेंगे तो आपको अबाउट डिवाइस के ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन। तो गाइस हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से इसको ऑन करना होगा डेवलपर ऑप्शन को। और ऑन करने के बाद जो है गाइस मैं आपको पहले सीक्रेट्स के बारे में बता रहा हूँ, उसका नाम है स्टे अवेक। तो गाइस यहाँ पर स्टे अवेक का आप देख सकते हैं ऑप्शन है, यहाँ पर लिखा हुआ है screen will never sleep while charging. Guys अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो गाइज़ जब भी आप अपना मोबाइल चार्जिंग पर रखेंगे तो गाइज़ आपकी स्क्रीन जो है वो ऑटोमेटिकली ऑफ नहीं होगी, वो हमेशा ऑन रहेगी अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करके रखते हैं। तो गाइज़ चलिए हम बात करते हैं हमारे जो दूसरे सीक्रेट्स की, वो वो है O E M unlocker. Guys अगर आप इसको ऑन अनलॉक करते हैं, इसको ऑन करते हैं तो गाइज़ ये जो है आपके मोबाइल का रूट करने के लिए काम में आता है। ये आपके मोबाइल का जो बूट लोडर है उसको अनलॉक करता है गाइज़। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप अपने मोबाइल को रूट ना करें, क्योंकि अगर आप अपने मोबाइल को रूट करते हैं तो लीगली तरीके से आपका आपके मोबाइल का जो वारंटी है वो ख़त्म हो जाता है। तो गाइज़ ये ओ ई एम अनलॉकर जो है अपने मोबाइल के बूट लोडर को अनलॉक करने के काम में आता है। तो गाइज़ चलिए मैं बात करता हूँ तीसरे सीक्रेट्स की। तो वो है तीसरा सीक्रेट जो है वो है रनिंग सर्विस का। आप जैसे रनिंग सर्विस पर यहाँ क्लिक करते हैं तो आपको मोबाइल में जितने भी ऐप्स है वो कितनी रैम कंज्यूम कर रहे हैं और कितना जो है कितने टाइम से रन कर रहे हैं, वो यहाँ पर आपको सारी जो जानकारी है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। गाइज़ होता क्या है कि जो मार्शमेलो है, जो लॉलीपॉप के बाद जितने भी वर्जन आए हैं मार्शमेलो नोगट, तो उसमें क्या है एप्लीकेशन मैनेजर में रनिंग सर्विस जो है वो बताता नहीं है, शो नहीं होता है। तो गाइज़ यहाँ डेवलपर मोड में जो है आपको यहाँ ऑप्शन मिल सकता है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख जाकर आपका कोई भी जो ऐप है उसको आप यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं या उसको और रिपोर्ट कर सकते हैं। तो गाइज़ चलिए हम बात करते हैं हमारे चौथे ऑप्शन की। जो है चौथा हमारा जो सीक्रेट है वो है शो टचेस का। तो आप नीचे स्लाइड करेंगे, स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पर इनपुट में आपको इनपुट की कैटेगरी में एक ऑप्शन मिलता है शो टचेस का। तो गाइज़ आपको इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं कहीं पर भी टच कर रहा हूँ तो वहाँ पर एक सर्कल सा दिख रहा है, जो एक बॉल सा दिख रहा है। तो गाइज़ इसको आप ऑन करते हैं तो ये आप जो है ये सर्कल दिखना चालू हो जाएगा। आप कहीं पर भी टच करेंगे तो ये बॉल सा आपको दिखेगा। तो गाइज़ ये कस्टमाइज़ करने के लिए आपके मोबाइल को एक बेटर ऑप्शन है। तो गाइज़ ये बहुत ही अच्छा है। तो गाइज़ हम बात करते हैं हमारे पाँचवें सीक्रेट की, जो है force R T L layout. Guys ये जो फोर्स आर टी एल layout है इसको जैसे ही हम ऑन करते हैं तो गाइज़ आप देख सकते हैं मेरी जो स्क्रीन है वो लेफ़्ट साइड में शिफ्ट हो गई है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं ध्यान से जो भी सारा कुछ है वो लेफ़्ट साइड में शिफ्ट हो गया है। यहाँ तक कि मेरे जो नोटिफिकेशन पैनल है उसमें भी आप देख सकते हैं सब कुछ लेफ़्ट में शिफ्ट हो गया है। तो गाइज़ अगर ये जो लेफ्टी पीपल हैं उनके लिए ऑप्शन सबसे बेस्ट रहता है। अगर वो इसको थोड़ा टाइम यूज़ करते हैं तो उनके हैबिट में आ जाता है और इसको वो बेटर यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ ये तो था हमारा पांचवा सीक्रेट। अब हम बात करते हैं हमारे छठे सीक्रेट्स की, जो है विंडोज़ एनिमेशन स्केल। तो गाइज़ अगर आपका मोबाइल भी लैग होता है या फिर स्पीड उसकी कम है, स्लो वर्क कर रहा है, तो गाइज़ ये ऑप्शन आपके लिए सबसे बेटर है। तो गाइज़ आपको करना क्या है, जो by default Windows animation scale होता है वो वन पे होता है। तो गाइज़ आपको इस पर करना है कि बस आप इसको ज़ीरो पॉइंट फाइव पर सिलेक्ट कर दीजिए। तो गाइज़ आपका जो मोबाइल है वो फास्ट वर्क करना चालू हो जाएगा। ये जो है आपके एनिमेशन का ड्यूरेशन है उसको कम कर देता है, जिससे कि आपका मोबाइल जो है फास्ट वर्क करना चालू कर देता है। गाइज़ मैं आपको प्रूफ भी यहाँ बता देता हूँ। अगर मैं यहाँ पर एनिमेशन स्केल टेन सिलेक्ट करता हूँ तो आप देखिए, आप तीनों में अगर मैं दस सिलेक्ट कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा मोबाइल जो है कितना स्लो वर्क कर रहा है, जो एनिमेशन है वो कितना स्लो आ रहा है। तो गाइज़ मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप ज़ीरो पॉइंट फाइव पर रखिए, तो गाइज़ आपका मोबाइल और भी बेस्ट वर्क करेगा। अगर आप चाहें तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं, लेकिन ऑफ करने से जो है आपका एनिमेशन आएगा नहीं और आपको थोड़ा बेटर फील नहीं होगा। तो गाइज़ चलिए हम बात करते हैं हमारे सातवें सीक्रेट्स की, जो है turn on four X M S A A. तो गाइज़ ये जो ऑप्शन है वो है गेमर्स के लिए, जो हाईली एडिक्टिव है अपने smartphone में गेम खेलने के लिए, जो हाई ग्राफिकल जो गेम्स अपने मोबाइल में यूज़ करते हैं, तो ये ऑप्शन उनके लिए बनाया गया है। तो गाइज़ मैं आपको बताता हूँ इसको ऑन करके। आप जैसे इसको ऑन करेंगे तो गाइज़ आप अपने मोबाइल में कोई भी गेम खेलिए, हाई ग्राफिकल गेम खेलिए, तो आपका मोबाइल जो है अगर लैग होता हो या फिर लैग हो रहा हो या फिर आपका मोबाइल वर्क नहीं कर रहा हो, तो गाइस इसको ऑन करने से आपको जो है एक बेटर एक्सपीरियंस मिलता है अपने गेम खेलने में, आपका मोबाइल जो है वो लैग नहीं होता है। तो गाइस यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिलता है और ये बड़े बड़े डेवलपर्स ने यूज़ किया है और उन्होंने खुद ही ये प्रैक्टिकल करके देखा और ये सक्सेस हुआ है। तो गाइस ये जो ऑप्शन मिलता है आपको turn on four X M S A, तो गाइस ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो गाइस चलिए हम बात करते हैं हमारे आठवें सीक्रेट्स की, जिस जो है सिमुलेट कलर स्पेस का। गाइस ये जो ऑप्शन है इसमें आपको चार जो है ऑप्शन मिलते हैं, मोनोक्रोमेसी का, और जो तीन ऑप्शन जो अदर मिलते हैं। तो गाइस अगर आप ये मोनोक्रोम ही सिलेक्ट करते हैं तो आप गाइस देख सकते हैं कि मेरी जो पूरी एंड्रॉयड स्क्रीन है ये ब्लैक एंड वाइट हो चुकी है। आप यहाँ से भी देख सकते हैं पूरी Android screen black and white हो चुकी है। तो गाइस ये क्या करता है, अगर आपकी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम हो रही है, आपको लगता है कि मुझे अभी कहीं ट्रैवल करना है या मेरी बैटरी कम है, तो गाइस आप इसको ऑन कर दीजिए। इससे क्या क्या करेगा कि आपकी जो भी बैटरी ज़्यादा यूज़ हो रही है, जिस जो कि आपका मोबाइल कलर में जो ज़्यादा बैटरी यूज़ करता है, तो वो उसको कम कर देगा और आपकी बैटरी फिफ्टी परसेंट तक सेव हो सकती है। आप अगर इसमें वीडियो भी प्ले करेंगे तो भी वो ब्लैक एंड वाइट में प्ले होंगे। तो गाइज़ ये अगर बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप अपनी बैटरी को सेव करना चाहते हैं तो। चलिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। गाइज़ हम बात करते हैं हमारे नौवें सीक्रेट्स की। तो जो है do not keep activities का हमको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। तो गाइज़ अगर हम हम इसको ऑन कर देते हैं तो हम कोई भी एक्टिविटी करते हैं, जैसे हम कोई ऐप ओपन करते हैं, कोई भी हम जैसे कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं जिससे कि हमारा मोबाइल जो है रैम ज़्यादा नहीं होने की वजह से वो मोबाइल लैग होने लग जाता है। जो भी वन जी बी बिलो जो मोबाइल है उनके लिए सबसे बेस्ट है। तो गाइज़ अगर आप इसको ऑन करते हैं, आपने कोई भी ऐप ओपन किया, इसके बाद जैसे ही आप उसको बैक करते हैं या फिर अपने होम पर आ जाते हैं तो वो ऐप जो है रिसेंट से हट जाएगी और आपकी जो रैम है वो सेव रहती है। तो इससे आपका मोबाइल जो है फास्ट काम करता है। तो गाइज़ मैं आपको अब जो दसवां सीक्रेट बता रहा हूँ वो है कलर इन्वर्जन का। तो गाइज़ आप बैक करिए, आपके मोबाइल में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी का। तो गाइज़ यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक कैटेगरी में सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है विजन का, आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कलर इन्वर्जन का। आप इसको ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल का पूरा जो कलर है वो चेंज हो गया है। पूरा जो कलर है वो ब्लैक एंड ब्लू के कॉम्बो में आ गया है। देखिए आप ब्लैक एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, कितना जो है मोबाइल वो लाइट हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल को यूज़ करने में भी बहुत अच्छा फील हो रहा है। ये आपको मोबाइल को पूरी तरह से कस्टमाइज़ कर देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ मैं आपको नोटिफिकेशन पैनल बता देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ जो है वो चेंज हो गया है। आपके मोबाइल का पूरा कलर यहाँ से चेंज हो जाता है। तो गाइस अगर आपको ये बंद करना है, अगर आप इसको नहीं चाहते हो चालू रखना, तो आप वहाँ वापस से एक्सेसिबिलिटी में जाके जो है विजन में जाके इसको ऑफ कर सकते हैं। तो गाइज़ मैंने ये आज आपको बताया एंड्रॉयड के टेन ऐसे सीक्रेट्स के बारे में जिसका शायद आपको पता नहीं था। तो गाइज़ ये बहुत ही अच्छे सीक्रेट्स हैं और ट्विक्स हैं आपके android smartphone के लिए। तो गाइज़ अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए इस वीडियो को और कमेंट कीजिए। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मेरे से कमेंट में पूछिए, मैं आपको जो है एज सुन एज पॉसिबल इसका रिप्लाई देने का कोशिश करूँगा। तो गाइज़ thanks for watching और गाइज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं हर रोज़ ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स और ट्रिक्स आपके लिए लाता रहूँगा। Thanks for watching guys and subscribe my channel. Have a good day.